हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम मलयालम मूवी Roy को देखने वाले हैं। इसी मंथ रिलीज हुई इस मूवी में थ्रिलर और सस्पेंस की कोई कमी नहीं है। कहानी के पहले सीन से ही हमें इस मूवी का सस्पेंस घेर लेता है और स्टोरी के एंड तक वो हमारे संग कायम बना रहता है। सुनील इब्राहिम इनके लेखन और डायरेक्शन में बनी इस मूवी में सूरज वेंजारामुडु, सीजा रोज और शाइन टॉम चाको लीड रोल्स में है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो प्लीज़ करें और इस वीडियो को एंड तक देखकर मुझे सपोर्ट ज़रूर करें। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। कहानी की शुरुआत सीजा रोज इन्होंने निभाए हुए टीना इस किरदार से होती है। वो वाइब्स टुडे नाम के एक मीडिया हाउस में बतौर राइटर जॉब कर रही होती है। उसे नॉवेल लिखने का शौक भी था और वो अपने अपकमिंग नॉवेल पर भी काम कर रही होती है। अपने कलीग्स और दोस्तों संग वो काफी मजे से अपनी लाइफ बिता रही होती है। वही दूसरी ओर उसका पति Roy यानी सूरज वेंजारामुडु शहर के भागदौड़ से दूर अपनी जिंदगी एक छोटे टाउन में बिताना पसंद करता है। अपने पूरे लाइफ में सोसाइटी से दूरी बनाकर रहने में ही वो खुश होता है। अपने पति के वजह से टीना को रोज काम के सिलसिले में टाउन से एर्नाकुलम एक लंबा सफर तय करना पड़ रहा था। टीना का एक रोज शायद छोटा एक्सीडेंट भी हो जाता है, जिस वजह से वो बस से घर आने लगी थी और अपना स्कूटर वो अपने दूर के भाई दीपक के पास सिटी में पार्क करती थी। Roy को मेंटल स्ट्रेस लेने की बीमारी होती है, जिस वजह से रात को वो जल्दी खाना खाकर दवाएं लेकर सो जाता था और घर की कीज को बाहर खिड़की में रखता था। घर लौटने पर टीना भी फ्रेश होकर फिर Roy को जगाती थी और वो दोनों बातें करते करते सोते थे। छुट्टियों के दिन भी वो अपने पास ही के गांव में घूमने जाते थे, पड़ोस के छोटे बच्चे से खेलते थे, एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने में ही उनका समय जाता था। Roy की वजह से टीना भी अपनी लाइफस्टाइल को चेंज कर देती है। Roy को सस्पेंस से भरी नॉवेल पढ़ने का शौक था। कभी-कभी तो वो उन कहानियों में इतना खो जाता था कि उसको अपने आसपास वही सब घटनाएं घटती हुई महसूस होती है। एक रोज टीवी पर न्यूज में उनके शहर से राजगोपाल नाम के एक मशहूर नॉवलिस्ट अचानक गुम हो जाते हैं, ये पता चलता है, जिस बात से उनके फैंस शॉक हो जाते हैं। Roy को इस न्यूज पर ज्यादा ध्यान न देने की सलाह देकर टीना वीकेंड के बाद अपने काम के लिए चली जाती है। Roy उसे बस स्टॉप पर ड्रॉप करके जब घर आता है तब उसे वहां की पुलिस टीना की पूछताछ करने आई है ये दिखाता है।
उनसे बात करने पर उसे समझता है कि नॉवलिस्ट राजगोपाल इनके साथ उनके गुम होने के ठीक एक दिन पहले टीना ने सोशल मीडिया पर उनसे एक मीटिंग की पोस्ट शेयर की थी। तो टीना से उनके बारे में कुछ पता चले इसलिए वो यहाँ आए थे। दरअसल टीना अपना फोन वीकेंड पर बंद रखती थी, जिस वजह से उसे पुलिस कांटेक्ट नहीं कर पाई थी। फिर Roy उन्हें बताता है कि अब उसका फोन ऑन है और वो ऑफिस चली गई है। इसके बाद पुलिस लौट जाती है। Roy इन सब बातों को एक बुक में टाइमिंग के साथ नोट भी करता है। टीना के ऑफिस जाकर पुलिस उससे इंक्वायरी कर ये जानते हैं कि उस दिन राजगोपाल जी उसे एक रेस्टोरेंट में मिले थे, इसलिए इस लाइट मोमेंट को उसने कैप्चर कर पोस्ट कर दिया था। उस दिन वो काफी खुश भी लग रहे थे। इसके बाद पुलिस वहां से चली जाती है। टीना के एडिटर भी उसे राजगोपाल जी पर एक स्टोरी लिखने बोलते हैं ताकि उनके मीडिया हाउस को इस ट्रेंडिंग न्यूज से टीआरपी मिले, मगर टीना हंसकर इस बात से इनकार कर देती है क्योंकि वो उनके फैंस को हर्ट नहीं करना चाहती थी। उसी रात काम लेट खत्म होने की वजह से वो अपने घर न जाकर अपने भाई दीपक के घर ही रुक जाती है। Roy को रात में कॉल कर वो वक्त पर सोने बोलकर खुद भी खाना खाकर सोने चली जाती है। Roy को रात में बाहर कोई खिड़की पे नॉक कर रहा है ऐसा सुनाई देता है। खिड़की खोलने पर उसे एक सफेद साड़ी पहनी औरत दिखती है जो उसे बताती है कि इस शहर में से गायब हो रहे लोग कहाँ छुपे होंगे। इसके बाद वो औरत वहां से लौट जाती है। Roy तुरंत टीना को कॉल करके इस इंसिडेंट के बारे में बताता है, साथ में उस लोकेशन के बारे में भी उसे बताता है। टीना को लगता है कि राजगोपाल जी के न्यूज से स्ट्रेस लेकर Roy ने कोई सपना देखा होगा, इसलिए वो उसे ज्यादा टेंशन न लेने को बोलकर सोने बोलती है। मगर अगले ही दिन उसे अपने ऑफिस में एक कलीग द्वारा ये पता चलता है कि उसके एक दोस्त ने राजगोपाल जी को वाईकुडू के बस से कहीं जाते देखा था, जिसके अगले ही दिनों गायब हो गए थे। ये सुनकर टीना तुरंत Roy को कॉल करती है और कल रात तुम कौन सी जगह के बारे में बोल रहे थे ये पूछती है, मगर Roy उन डिटेल्स को याद नहीं कर पाता। इसके बाद गूगल मैप्स के जरिए उस लोकेशन तक जाने का रास्ता ढूंढ लेती है। इसके बाद अपने एडिटर से हफ्ते भर की छुट्टी मांग कर वो फेसबुक पर एक आउटिंग के लिए जा रही हूँ और all thanks to my husband ऐसी पोस्ट भी करती है। इसी बीच वो कौन से रास्ते से जाएगी इस बारे में एक काले डायरी में लिख कर रखती है। फिर वो बस स्टैंड जाकर अपने भाई दीपक को साथ चलने के बारे में पूछती है, मगर वो उसके बेटे की तबीयत की वजह से साथ नहीं जाता। इसके बाद वो Roy को मैं राजगोपाल जी को ढूंढने जा रही हूँ इतना ही बोलकर बस पकड़ लेती है। इस बीच कोई उसका पीछा भी कर रहा था, ये बात हम नोटिस करते हैं। वो बस को छोड़कर फिर जंगलों के रास्ते से पैदल ही चलने लगती है। एक मोड़ पर वाईकुडू के घने फॉरेस्ट में एंटर करती है। वहां से आगे जाने के बाद एक मोड़ पर कोई उसे धक्का देता है, ये हमें दिखाई देता है और ब्लैक आउट हो जाता है।
इधर Roy टीना का फोन स्विच ऑफ आने की वजह से टेंशन में होता है। उसके पड़ोस वाले लोग भी टीना के बारे में उसे पूछकर डरो मत, सब ठीक होगा ऐसा हौसला दे रहे होते हैं। अगले दिन Roy लोकल पुलिस स्टेशन जाकर टीना की मिसिंग की कंप्लेंट देने जाता है। शुरुआत में तो पुलिस उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देती क्योंकि टीना को गायब हुए 24 घंटे भी नहीं होते, मगर जब Roy उन्हें बताता है कि वो राजगोपाल जी को ढूंढने जा रही है तब पुलिस शॉक होती है क्योंकि दो दिन पहले ही टीना से पूछताछ करने पर उन्हें बता देती है कि वो राजगोपाल जी की सिर्फ फैन है और होटल में मिलने पर एक फोटो ली थी। उसके पास राजगोपाल जी का लोकेशन आया कहाँ से? उसके बाद पुलिस अपने तरीके से मोबाइल लोकेशन और कॉल डिटेल्स खोजने लगते हैं, मगर उन्हें कुछ खास हासिल नहीं हो पाता। अगले दिन फिर जब Roy पुलिस स्टेशन अपडेट लेने जाता है तब वहाँ के सीनियर अजीत उसे जानबूझकर बताते हैं कि तुम्हारी दिमागी हालत खराब है, ऊपर से तुम दोनों के एज में भी गैप है, शायद तुम्हारी बीवी भाग गई होगी। इस बात से Roy काफी डिस्टर्ब हो जाता है और एक हॉस्पिटल जाके रुकता है। वहाँ हम फ्लैशबैक में जाकर Roy और टीना की मुलाकात कैसे हुई ये भी देखते हैं। टीना जर्नलिज्म की स्टूडेंट होती है और वो अपनी एक डॉक्टर दोस्त अवस्थी संग रह रही होती है। अवस्थी के सरकारी हॉस्पिटल जब वो एक दिन जाती है तब उसे Roy वहां बैठे द हिस्ट्री ऑफ लव एक किताब पढ़ते देखता है। टीना को Roy को पहले से ही जानती है या फिर उन दोनों में कोई कनेक्शन है, ऐसी फीलिंग आ रही होती है। इसके बाद वो अवस्थी से उसकी डिटेल्स मांगती है। डिटेल्स से समझ में आता है कि उसे सपने आते हैं और जो हमेशा सच बयान करते हैं। ऊपर से उसका स्पर्म काउंट लो होता है। वैसे तो वो जर्मनी में था मगर अपनी फैमिली को छोड़ वो यहाँ आके अपने वाइफ संग रहने लगा था। कुछ वक्त बाद Roy के साथ कोई फ्यूचर नहीं है ये सोचकर उसकी वाइफ भी उसे छोड़ देती है, जिसके बाद वो अकेले ही जीने लगा था। उसके सपनों के प्रॉब्लम्स को लेकर वो ट्रीटमेंट के लिए हॉस्पिटल आता था। इसके बाद Roy की पिछली जिंदगी की डिटेल्स टीना निकालती है, जिसमें वो उसी के कॉलेज के लाइब्रेरी में काम करता था ये पता चलता है, मगर कुछ साल पहले ही उसने वो नौकरी छोड़ी होती है। Roy से कांटेक्ट कर वो उसे एक रेस्टोरेंट में कॉफी के लिए भी बुलाती है। उस मीटिंग में Roy टीना को उसके कॉफी के टेस्ट की पसंद के साथ साथ डॉक्टर अवस्थी के बारे में भी बताता है। ऊपर से तुमने मेरी कॉलेज जाकर भी इंक्वायरी की ये भी बताता है। दरअसल Roy को कोई मेंटल प्रॉब्लम नहीं थी, मगर वो जिस भी इंसान के बारे में सोचता है उसके दिमाग में क्या चल रहा है और वो क्या हरकतें कर चुका है ये वो जान जाता था। ये कुछ अजीब ही होता है, मगर इस वजह से Roy को काफी तकलीफ होती है।
इसलिए वो अकेला ही रहना पसंद करता था। टीना जर्नलिज्म की स्टूडेंट थी, उसे पता था कि Roy की मदद से वो अपने करियर में काफी तरक्की कर सकती है, इसलिए अब वो Roy के पीछे ही पड़ जाती है। इसी बीच उन दोनों में नजदीकियां भी बढ़ने लगती है। Roy को टीना के इंटेंशन के बारे में पता होता है, मगर टीना उससे सच में प्यार भी करती है ये भी जानता था। इसलिए टीना किसी के साथ अफेयर नहीं कर सकती और अगर करेगी भी तो Roy को महसूस जरूर होगा, इस बात पे वो कंफर्म होता है। कुछ दिनों बाद Roy टीना की पर्सनल चीजों को चेक कर रहा होता है, तब पुलिस उसके घर के बाहर कुछ चेक कर रही है वो नोटिस करता है। Roy बाहर आकर उन्हें बोलता है, क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, उससे अच्छे मेरे बीवी और राजगोपाल को ढूंढो। तब पुलिस उसे बताती है कि न्यूज़ देखो, कल शाम को ही राजगोपाल जी हाईवे पर मिले हैं, उनके ऊपर अब हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट चल रहा है। अब तो हमें तुम पर ही शक हो रहा है, कहीं तुमने टीना को गायब किया है। ये सुनकर Roy थोड़ा डिस्टर्ब होता है। इसी बीच पड़ोस में इंक्वायरी कर पुलिस Roy घर पर ही था ये बात कंफर्म होती है। उसके मोबाइल का टावर लोकेशन भी वही का था ये भी कंफर्म होता है। इसके बाद पुलिस से Roy को कोई उम्मीद नहीं होती और वो अपने आप से छानबीन करने लगता है। टीना के ऑफिस जाकर वो एडिटर से मिलता है। फिर वो टीना के भाई दीपक से मिलकर वो क्या नॉवेल बना रहे थे ये पूछता है। तब दीपक उसे बताता है कि हम लोग राजगोपाल जी के लाइफ पर नॉवेल बना रहे थे, जिसमें राजगोपाल जी भी हमारे संग जुड़े हुए थे, मगर वो अचानक से गायब हुए, जिस वजह से उन्हें ढूंढने टीना कहीं तो गई है ये वो बताता है। दीपक के घर जाकर वो टीना का सब सामान भी अपने घर लेकर आता है। उसी रात Roy को सपने में फील होता है कि उसे राजगोपाल जी का कोई रिश्तेदार अपने साथ हॉस्पिटल उन्हें मिलने लेने आया है। वहां जाकर बीमार राजगोपाल जी उसे बताते हैं कि मैं उन लोगों के चंगुल से जैसे तैसे छूट गया, तुम प्लीज टीना को बचा लो। अगली सुबह इस बात को जब Roy पुलिस को बताता है तब वो सब उस हॉस्पिटल में चले जाते हैं, मगर वह राजगोपाल जी तो वेंटिलेटर पर होते हैं और पुलिस को ये बात कंफर्म होती है कि वो तो बात ही नहीं कर सकते, Roy ने कुछ गलत बात बताई है। इसके बाद Roy के ऊपर भड़क के वो लोग फिर से लौट आते हैं। इसी बीच टीना का फोन कनेक्ट होता है। जब ये बात Roy उन्हें बताता है तब वो लोग Roy की बातों को इग्नोर कर देते हैं। इसके बाद Roy को छोड़ देते हैं। वहां से निकलते वक्त Roy पुलिस को बताता है कि आप लोगों से नहीं हुआ, मगर मैं टीना को जरूर ढूंढूंगा। पुलिस स्टेशन जाकर उन्हें पता चलता है कि टीना का फोन कुछ वक्त के लिए ऑन हुआ था और वो अब वाईकुडू के पास है। वही घर जाकर Roy को वही डायरी मिलती है जिसमें टीना ने वो कैसे ट्रैवल करेगी और एंड में वाईकुडू ही जाएगी ये दिखता है। ये देखकर Roy को भी याद आता है कि उस दिन वो सफेद साड़ी पहनी औरत भी वाईकुडू का ही नाम बता रही थी। फिर Roy तुरंत वाईकुडू के लिए निकलता है। पुलिस भी वहां जाने की सोचकर जब Roy को कॉल करती है तो वो उन्हें वाईकुडू के लिए निकल गया है ये बताता है।
फिर आगे Roy और पीछे पुलिस ए वायकुडू का सफर शुरू होता है। पुलिस वहां के लोकल पुलिस को वहां आने के लिए रिक्वेस्ट करती है, साथ में ही मेडिकल टीम विद एम्बुलेंस भी रेडी रखने बोलती। Roy को पुलिस वहां पहले जाने देना नहीं चाहती थी, इसलिए वहां के एक चेक पोस्ट पे Roy की गाड़ी को रोकने बोलते हैं। ऑर्डर अनुसार चेक पोस्ट पे Roy को रोका जाता है। फिर पुलिस वहां जाने पर उसे आगे जाने दिया जाता है। पुलिस टीना को बचाना तो चाहती थी, मगर उन्हें Roy पर भी शक होता है। Roy रोड के एंड तक जाकर वहां से टीना ने बनाए मैप अनुसार उस जंगल में घुस जाता है। पुलिस भी उसका पीछा करने लगती है। आगे चलकर Roy को पुराना टूटा घर दिखता है, जिसके अंदर वो और पुलिस साथ में एंटर करते हैं। वहां लोकल पुलिस के साथ खोजने पर उनको टीना एक रूम में बेहोश हालत में दिखती है। उसे हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाता है। पुलिस जब Roy को तुम यहाँ कैसे आए ये पूछती है, तब वो टीना की वो बुक उन्हें दिखाता है जिस पर उसने मैप बनाया था। इसके बाद टीना के होश में आने के बाद उसका स्टेटमेंट लिया जाता है। तब वो बताती है कि मेरे एक कलीग ने राजगोपाल जी को वायकुडू के बस में जाते देखा था, जिस वजह से उन्हें ढूंढते हुए मैं यहाँ आई थी। जंगल में मेरा फोन कहीं गिर गया था। फिर एक जगह किसी ने मुझे पीछे से सर पर मारकर मुझे बेहोश कर दिया। फिर जब होश आया तो मैं इस रूम में बंदी पड़ी थी। ये वो बताती है। हमला किसने किया था, यह कोई और भी था क्या, ये वो नहीं जानती थी। इसके बाद पुलिस जब उसे पूछती है कि तुम राजगोपाल जी के ऊपर ही नॉवेल बना रही थी, उनसे मिल भी रही थी, तो हमें शुरुआत में गलत जानकारी क्यों दी? तो वो बताती है कि दीपक के पब्लिशिंग हाउस और राजगोपाल जी के बीच एक एग्रीमेंट हुआ था, जिस अनुसार नॉवेल पब्लिशिंग पहले कोई भी डिटेल्स हम बाहर बता नहीं सकते थे, इसलिए मैंने अनजान बनने का नाटक किया। फिर कुछ दिनों बाद जब टीना अपने घर पर Roy संग मजे से जी रही होती है, तो वही पुलिस जब उस जंगल के घर की जानकारी लेते हैं, तब उन्हें पता चलता है कि वो घर राजगोपाल जी ने ही अपने कॉलेज के दिनों में इलीगली बनाया था। वहाँ वो अपने दोस्तों के साथ जाकर मजे करते थे, दारू पीते थे, औरतबाजी भी करते थे। कुछ वक्त बाद उन्होंने वो घर खुद ही तोड़ दिया, मगर वहां आकर कुछ लोग मिसिंग हो गए थे। क्या उस बारे में टीना के पास कोई जानकारी है? ये जानने और जब टीना के घर फिर से आते हैं तब टीना उन्हें बताती है कि अब मैंने मेरा राइटर का जॉब छोड़ दिया है, मैं पूरा समय अब नॉवेल कंप्लीट करने में लगा रही हूँ। आपको जानकारी दे दूंगी तो ये बात मीडिया में भी आ जाएगी और मेरी नॉवेल पिट जाएगी, इसलिए अभी मुझे कुछ नहीं पता है, मैं बस इतना ही बोलूंगी। इसके बाद पुलिस वो सब डिटेल्स वही छोड़कर जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता था आज नहीं तो कल उन्हें वो सच पता चल ही जाएगा, क्योंकि नॉवेल में जानकारी जरूर होगी। पुलिस के जाने के बाद जब टीना उन लोगों के डिटेल्स चेक करने लगती है तब Roy भी वहां आता है और वो उसमें से उसी लड़की के स्केच को उठा लेता है और टीना को बताता है कि उस रात यही लड़की आकर उस जगह का लोकेशन मुझे बता रही थी, फिर मैंने तुम्हें कॉल किया। टीना को उस लड़की के डिटेल से बात पता चलती है कि उस लड़की संग वहाँ कुछ गलत हरकतें हुई थी और उसे मारा गया था, जिसके बाद उस घर को हमेशा के लिए तोड़ दिया जाता है। राजगोपाल जी को जब ये पता चला था कि टीना को इस बात का पता चल गया है और वो उसे नॉवेल में कवर करने वाली है, तब वो गायब हो जाते हैं और टीना को वहाँ आने के लिए मजबूर कर देते हैं। इसके बाद वही टीना को वहाँ बंद कर मरने छोड़ देते हैं और खुद यहाँ आकर हॉस्पिटल में भर्ती हो जाते हैं। मगर Roy अपने इंट्यूशन के जरिए टीना को ढूंढ लेता है। इसके बाद जब नॉवेल पब्लिश होती है तब पूरा सच बाहर ही आ जाता है और इसी नोट पर ये सस्पेंस थ्रिलर मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, आपको मेरा ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। जल्दी मिलूंगी एक ऐसे ही हट के मूवी के साथ। तब तक के लिए आप सब खुश रहिए, हंसते रहिए। इसी दुआ के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा। Good bye.